आज हम कम मसालों में कटहल बनाएँगे। सबसे आसान तरीका आपको बताते हैं। तो चलिए हम क्या करते हैं 500 ग्राम हमने ले लिया है कटहल। फिर उस पर भगोने में पानी डाल के हम दो तीन मिनट उबाल लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह दिख रहा है उबालने के बाद। तो फिर क्या करते हैं, ये देखिए मेरा कटहल उबाल लिए हैं। तो हम क्या करते हैं, चलिए बताते हैं आपको। उसमें हम दो चम्मच दही मिलाएँगे, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। फिर उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला दीजिएगा और थोड़ा सा नमक, ज़्यादा मत मिलाइएगा, आगे भी मिलाना है नमक। तो उसमें थोड़ा सा नमक मिला दीजिएगा। फिर उसके बाद अच्छे से चम्मच की मात्रा से मिक्स कर लीजिएगा। फिर कढ़ाई में तेल डाल दीजिएगा, फिर उसमें डाल दीजिएगा बरी और जीरा और हींग। तो ये देखिए मेरा ब्राउन हो गया है। तो हम उसमें डालेंगे, क्या कहते हैं, वही कटहल जो हमने मतलब फिर उसको डाल दीजिएगा अच्छे से। फिर अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, दो तीन मिनट चला लीजिएगा। फिर क्या करते हैं, उसको ढक दीजिएगा जब तक पक ना जाए, अच्छे से लाल ना हो जाए। और साथ धीमी आंच में आपको पकाना याद रखिएगा। तो चलिए हम प्याज ले लेते हैं। तो ये देखिए हम प्याज को छील ले रहे हैं और लहसुन और सिर्फ मिर्च लेंगे। तो ये देखिए हमने प्याज ले लिया है। तो उसको अच्छे से बारीक काटे काट लेंगे ऐसे, जैसे आपको दिख रहा है वीडियो में। तो फिर क्या करते हैं, लहसुन लेते हैं और दो प्याज और लहसुन चार पाँच कलिया और हरे धनिया, तो थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सर जार में पीस लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है। तो चलिए देखते हैं, ये मेरा कटहल हो गया। धीमी आंच में देखिए कितना अच्छा सा पक गया है, ब्राउन अच्छा सा हो गया है। तो हम उसको निकाल लेंगे। निकालने के बाद ये देखिए कुछ इस तरह मेरा दिखाई दे रहा है। तो फिर हम उसके बाद क्या करते हैं, उसी कढ़ाई में हम डालते हैं तेल। तेल अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना कम ज़्यादा आपको पसंद है। तो फिर हम उसमें लहसुन बचे हुए और प्याज डाल देते हैं। तो अच्छे से ऐसे मिक्स और हरे वो मिर्च भी डाल दीजिएगा, दो टुकड़े में, ज़्यादा नहीं, जितना आपको तीखे में पसंद है। तो अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। फिर वही जो हमने मसाला पीसा था मिक्सर जार में, तो हम उसको डाल देंगे। फिर उसके बाद क्या करते हैं, सब्जी मसाला लेना है। तो दो चम्मच आपको सब्जी मसाला डाल के उसमें थोड़ा पानी डाल के फिर उसी कढ़ाई में आपको जिसमें आपने छौंका लगाया तो उसी में डालना होगा। तो अच्छे से चम्मच से मिक्स करके ये देखिए हम डाल दे रहे हैं। तो अच्छे से दो तीन मिनट ऐसे मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये देखिए कलछुल से दो तीन मिनट आपको चलाना है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमारा तेल फेंकने वाला है। तो आपको ये देखिए तेल फेंक भी दिया है। तो हम क्या करेंगे, फिर वही कटहल को जो फ्राई किए थे हम उसको डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से दो तीन मिनट आपको चलाना है। चलाने के बाद फिर ये देखिए हम मेरा मिक्स हो गया। तो हम उसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। फिर उसके बाद क्या करते हैं, चलिए हम उसमें डाल देते हैं पानी। पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, जैसे आपको सब्ज़ी पसंद है उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने पानी डाल दिया है। तो हम उसमें क्या करेंगे, उसको ढक देंगे। ढकने के बाद सात आठ मिनट उसको हम पकने देंगे, पर बीच बीच में आपको चलाना है। तो ये देखिए हमारी kathal ki sabji पक गई है। और पकने के बाद आपको कैसा लग रहा है खाने में, एक बार बना के प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें।